हाय गाइस, मैं हूं अजय कंबोज और आज हम pharmaceutical industry के बारे में और कुछ pharmaceutical industry से रिलेटेड Terminology के बारे में जानेंगे। जो जो टॉपिक हम यहाँ पे कवर करने जा रहे हैं उनमें रहेगा net rates, price to retailers, price to stockist और क्या होते हैं, Packaging Terms कौन कौन सी होती हैं उनके बारे में थोड़ा डिटेल में जानेंगे, कुछ टाइप्स के बारे में जानेंगे उनके dosage form के बेसिस पे और उनकी इंडिकेशन के बेसिस पे, और थोड़ी बहुत ही जो एक्स्ट्रा साइड रोल्स और जो मेडिसिन के जो यूजेज है उनसे अलग जो उनसे कुछ इंग्रेडिएंट होते हैं उनके क्या क्या यूज होते हैं थोड़ा बहुत उसके बारे में जानेंगे। अगर हम सेल्स टाइप की बात करते हैं तो वो हम basic knowledge of pharmaceutical industry के सेक्शन में कर चुके हैं, वहाँ का लिंक हम डिस्क्रिप्शन में दे रहे हैं, वहाँ से जाके से आप pharmaceutical industry में बेसिकली सेल कर सकते हैं। Net Rates क्या होते हैं? Net Rates बेसिकली वो रेट होते हैं जो एक पर्टिकुलर रेट फिक्स होता है, उनका एमआरपी से या Price to Retailer से, Price to Stockist से कोई लेना देना नहीं होता। जनरल जब pharmaceutical company franchise basis पे काम करती है तो जो प्रोडक्ट जिस रेट पे वो अपनी Franchise Distributors को प्रोवाइड करा रही है जनरली उसको Net Rates कहते हैं। उसके अलावा जो अगर आप pharmaceutical market में देखें तो कभी-कभी केमिस्ट के साथ, स्टॉकिस्ट के साथ या हॉस्पिटल्स के साथ एक रेट फिक्स होता है कि आपको इस रेट पे हमें प्रोडक्ट को सप्लाई करना है, उनको भी हम pharmaceutical industry में Net Rates कहते हैं। जो ये Net Rates होते हैं ये जीएसटी के साथ भी हो सकते हैं और जीएसटी के बिना भी हो सकते हैं, दोनों ही बेसिस पे हो सकते हैं। अगर हम Price to Retailer की बात करते हैं तो Price to Retailer वो प्राइस होता है जिस पे एक फार्मास्यूटिकल डिस्ट्रीब्यूटर या Pharma Franchise Distributors अपनी जो प्रोडक्ट है उसको किसी फार्मेसी पे या केमिस्ट शॉप पे या हॉस्पिटल में सप्लाई करता है। वो इंक्लूसिव जीएसटी भी हो सकता है, एक्सक्लूसिव भी हो सकता है, डिपेंड करता है आप किस तरह डील करते हो। अगर हम Price to Stockist की बात करते हैं तो Price to Stockist वो होता है जिसपे एक जो सी एंड एफ हैं वो या फिर एक फ्रेंचाइजी डिस्ट्रीब्यूटर है वो अपने स्टॉकिस्ट को या डिस्ट्रीब्यूटर को जिस है, अगर फ्रेंचाइजी खुद अपना काम एज ए डिस्ट्रीब्यूटर स्टॉकिस्ट कर रही हैं तो उसको Price to Stockist कैलकुलेट करने की इतनी जरूरत नहीं पड़ती। लेकिन अगर वो बीच में कोई स्टॉकिस्ट रख रही है, डिस्ट्रीब्यूटर पॉइंट कर रही है, इन केस उसका काम बड़ा है या उसके पास होलसेल ड्रग लाइसेंस नहीं है तो उसको Price to Stockist कैलकुलेट करने की जरूरत पड़ती है। तो यहाँ पे भी यही होता है कि जो Price to Stockist आप कैलकुलेट करते हैं वो आप इंक्लूडिंग जीएसटी भी कर सकते हैं या और एक्सक्लूडिंग जीएसटी भी कर सकते हैं, वो आप पे डिपेंड करता है आप किस तरह काम करते हैं। अगर हम Scheme और Offer की बात करते हैं तो Scheme पर्टिकुलरली आप आ, कुछ इस तरह होती है कि अगर आप इतनी अमाउंट का कोई सामान खरीदेंगे, प्रोडक्ट खरीदेंगे तो आपको ये फ्री गुड्स दी जाएगी। उसी तरह Offer और Scheme लगभग सेम सेम होते हैं। जैसे जनरली प्रोडक्ट के साथ एक नेट रेट फिक्स होता है, उसके बाद Offer होता है कि अगर आप टेन प्लस टेन बॉक्सेज लेंगे तो आपको एक एक box फ्री मिलेगा, या हंड्रेड पीसीज लेंगे तो टेन पीसीज आपको फ्री मिलेंगे, फाइव पीसीज फ्री मिलेंगे। तो उस तरह होता है कि एक pharmaceutical company अपने डिस्ट्रीब्यूटरों को जो उसको ज़्यादा सेल करने के लिए प्रोत्साहित करती है कि आप अगर इतना बल्क में उठाएंगे तो आपको ये बेनिफिट दिए जाएंगे, उन्हीं को जनरली स्कीम और ऑफ़र कहते हैं। उसी तरह डिस्ट्रीब्यूटर्स केमिस्ट को या डॉक्टर्स को या किसी को भी जो भी सेल को इंक्रीज करने के लिए थोड़ा प्रोत्साहन देते हैं तो उनको हम स्कीम ऑफ ऑफर्स कहते हैं। अब डिफरेंट डिफरेंट तरह की जो पैकेजिंग यूज होती है pharmaceutical industry, सबसे पहले जानते हैं alu-alu पैकिंग के बारे में। काफ़ी कॉमन यूज टर्म होती हैं alu-alu पैकिंग। बेसिकली alu-alu पैकिंग में क्या होता है कि ऊपर साइड भी एल्युमिनियम की फॉइल होती है और नीचे भी जो पैक होता है वो भी एल्युमिनियम को, जो प्रिंटेड पैक होता है वो भी एल्युमिनियम का होता है और जो नॉन प्रिंटेड अपर पार्ट होता है वो भी एल्युमिनियम का होता है, तो उसको हम alu-alu पैकिंग कहते हैं। अगर हम ब्लिस्टर पैकिंग की बात करते हैं तो जो उसमें लोअर पोर्शन होता है, जो प्रिंटेड पार्ट होता है वो एल्युमिनियम फॉइल होती है और जो अपर नॉन प्रिंटेड पार्ट होता है पैकेजिंग का वो पीवीसी मटेरियल से बना होता है, जैसा कि हमने इमेज में दिखाया है। वो जो पीवीसी होती है वो डिफरेंट डिफरेंट तरह की होती है, वो ट्रांसपेरेंट भी हो सकती है, अंबर कलर की भी हो सकती है, ग्रीन की भी हो सकती है। जिस भी तरह आप यूज करना चाहो उसी तरह की पीवीसी आप यूज कर सकते हो अपर पार्ट में। लिक्विड dosage form को जनरली पैक करने के लिए पेट बॉटल्स का यूज किया जाता है pharmaceutical industry में। ये बेसिकली ग्लास बॉटल्स का सब्स्टिट्यूट होता है, लेकिन क्योंकि ग्लास बोतल को टूटने का ट्रांसपोर्टेशन में काफ़ी प्रॉब्लम आती थी तो उसकी वजह से पेट बॉटल्स यूज की जाती है। पॉलीथाइलिन टेरीपैथेलेट मटेरियल होता है जिससे ये बनी होती है। ये अलग अलग पैकिंग में आती है, किसी भी पैकिंग में आप अपनी रिक्वायरमेंट के हिसाब से उसको बना सकते हैं। फिफ्टीन एम एल में, थर्टी एम एल में, fifty M L, hundred, two hundred, five hundred, four fifty M L, one litre, five litre, जो भी आपकी रिक्वायरमेंट है उसके हिसाब से आप यूज कर सकते हैं। जब भी टैबलेट या पाउडर की पैकिंग की बात आएगी तो उसमें फॉइल टर्म काफ़ी यूज होती है pharmaceutical industry में। तो फॉइल हमने अभी ब्लिस्टर में भी यूज की थी, alu-alu पैकिंग में भी यूज की थी थोड़ी देर पहले। तो ये एक्चुअली एल्युमिनियम के मेटल की एक सीट होती है, बिल्कुल पतली सीट होती है, जो डिफरेंट डिफरेंट फार्मास्यूटिकल पैकेजिंग को यूज करने को पैक करने के लिए यूज होती है। तो ये प्रिंटेड भी हो सकती है, नॉन प्रिंटेड भी हो सकती है। फॉइल आप काफ़ी कॉमन टर्म रहेगी जब भी आप pharmaceutical फ्रेंचाइजी मार्केटिंग में आते हैं या फार्मास्यूटिकल मार्केटिंग में आते हैं या मैन्युफैक्चरिंग में, अगर आप फार्मास्यूटिकल मैन्युफैक्चरिंग में भी काम कर रहे हैं तो वहाँ पर भी फॉइल काफ़ी कॉमन टर्म होंगी आपके लिए। जनरली जो सेमी सॉलिड पैकिंग होती है, क्रीम्स वगैरह, ऑइंटमेंट वगैरह, शैम्पू वगैरह, फेस वॉश वगैरह, उनको जनरली पैक करने के लिए दिया जाता है, उसको हम लेमी ट्यूब कहते हैं। ये दोनों तरफ से उसके फ्लैट लैमिनेट्स को सील करके बनाई जाती है। जो ये लैमिनेट होता है वो एल्युमिनियम का भी हो सकता है या प्लास्टिक का भी हो सकता है। वायल्स जनरली छोटे-छोटे प्लास्टिक के या ग्लास के कंटेनर्स होते हैं जो मेडिसिन को स्टोर करने के काम आते हैं, लिक्विड फॉर्म में, पाउडर फॉर्म में या कैप्सूल फॉर्म में। जनरली जो वायल्स का यूज होता है लिक्विड फॉर्म के इंजेक्शन के लिए या ड्राई पाउडर, जो स्टेराइल ड्राई पाउडर के इंजेक्शन है उनमें ज़्यादातर यूज होता है। ऊपर इनको एल्युमिनियम और रबड़ कैप के साथ, फिर एल्युमिनियम सील के साथ पैक किया जाता है। एम्प्यूल्स जनरली ग्लास से बने हुए सील्ड पैक होते हैं, छोटे-छोटे कंटेनर्स होते हैं। वो जनरली सिंगल यूज इंजेक्शंस को स्टोर करने के लिए होता है कि उसको एक ही बारी में इंजेक्शन को यूज किया जाए, उनके लिए जनरली एम्प्यूल्स का उपयोग किया जाता है। सिरिंज और नीडल जनरली एक मेडिकल डिवाइसेज होता है जो फ्लूइड को इंजेक्ट करने के लिए या निकालने के लिए काम किया जाता है बॉडी से। अगर हम बॉक्सेज की बात करते हैं तो बॉक्सेज जो प्राइमरी पैकिंग होती है, जैसे स्ट्रिप होगी, बोतल होगी, जो वायल एम्प्यूल लेमी जो हमने अभी डिस्कस किया था, उनको कवर करने के लिए एक प्लास्टिक के पेपर बने हुए एक आउटर कवर का उपयोग किया जाता है जिसको हम box कहते हैं। जनरली मोस्टली पेपर से बना हुआ ही कवर यूज किया जाता है, लेकिन वो दूसरी तरह का भी यूज किया जा सकता है, तो उनको हम जनरली box कहते हैं। sachet जनरली स्मॉल पाउचेज होते हैं जो मशीन से डायरेक्टली फिल किया जाता है, उसमें पाउडर फॉर्म को भी यूज किया जाता है या ग्रैनुल फॉर्म को भी यूज किया जाता है, लिक्विड फॉर्म को भी यूज किया जा सकता है। जैसे अगर हम शैम्पू की बात करें तो छोटे-छोटे जो एक एक दो दो रुपए के पैकेट आते हैं वो भी sachet ही होते हैं। उसके अलावा जो विटामिन डी थ्री के sachet आते हैं या दूसरी जो चीज़ों के sachet आते हैं, वो स्मॉल स्मॉल पैकेट उनको जनरली पाउडर को फिल करने के लिए या ग्रैनुल्स को फिल करने के लिए pharmaceutical industry में यूज किया जाता है। ड्रिपो packaging, मेटालिक packaging, एम्ब्रोसिंग, कुछ ये जनरली आपके जो आउटर बॉक्सेज है, जो आउटर कवर्स है पैकेजिंग का, उनको एक अच्छी लुक देने के लिए यूज होता है, उनको शाइनिंग देने के लिए यूज होता है। ड्रिप में जनरली चमकीला सा पन आ जाता है, मेटालिक में एक अलग ही तरह की ग्रेस आती है, एम्ब्रोसिंग में जनरली आपने देखा होगा जो ब्रांड नेम उभरे हुए होते हैं, जब हम उनको हाथ लगाते हैं तो वो फील होते हैं हमें, तो उसको एम्ब्रोसिंग होते हैं। तो जब डिफरेंट डिफरेंट तरह की ये packaging terminology होती है, जो आपकी जो लुक है उसको सिंपल कवर को, सिंपल आपका प्रिंटिंग कवर है उसको थोड़ा सा अलग गेटअप देने के लिए इस्तेमाल होते हैं। आप इनर packaging, outer packaging के बारे में भी सुनेंगे pharmaceutical industry में। कभी-कभी क्या होता है, एक जो प्राइमरी पैकेजिंग है जैसे स्ट्रिप है या alu-alu पैकिंग है, उसके ऊपर एक मोनो कार्टन होता है। मोनो कार्टन हम बेसिकली उसको कहते हैं कि एक स्ट्रिप को अगर एक कार्टन कवर कर रहा है उसको हम मोनो कार्टन कहते हैं। फिर वो जो मोनो कार्टन्स को हमने पैक कर दिया, उसके बाद हम उसको जैसे पाँच या छः स्ट्रिप लेंगे, उसको फिर एक दूसरे आउटर कवर में हम उसको कवर करेंगे। तो वो जो जिसको हम जिसमें पाँच या छः मोनो कार्टन कवर करेंगे उसको हम आउटर कार्टन कहेंगे, और जो हमारा मोनो कार्टन है उसको हम इनर कार्टन कहेंगे। तो ये भी कुछ Terminology यूज होती है डिफरेंट डिफरेंट पैकेजिंग के लिए। आपने जनरली देखा होगा कि टेन इंटू टेन की पैकिंग के ऊपर लिखा हो जाता है ten into ten, six into one into fifteen, three into one into ten, ten into four. तो जनरली कंफ्यूज हो जाते हैं कि इसका मीनिंग क्या होता है। अगर किसी box के ऊपर टेन इंटू टेन लिखा है तो उसकी एक box में टेन स्ट्रिप है, जो पहला टेन यूज किया गया है वो नंबर ऑफ स्ट्रिप्स के लिए यूज किया गया है, और जो लास्ट वाला टेन यूज किया गया है वो एक स्ट्रिप में कितने पीसीज है टैबलेट कैप्सूल के या किसी भी चीज़ के, तो वो उसके लिए यूज किया गया है। अगर हम six into one into fifteen की बात करें तो इसका मतलब होगा कि एक जो box है उसमें छः स्ट्रिप होगी, और जो वन का हम बीच में यूज कर रहे हैं उसका मतलब कि उसमें एक जो इनर पैकिंग यूज की गई, एक मोनो कार्टन भी यूज किया गया है। और जो लास्ट वाला फिफ्टीन है उसका मतलब है कि जो स्ट्रिप है उसमें पंद्रह यूनिट है टैबलेट कैप्सूल के है या पंद्रह कैप्सूल है। तो उसी तरह और भी बहुत सारी terminology होती है, जैसे three into one into ten हो गया, टेन इंटू फोर हो गया या टेन इंटू सिक्स हो गया। तो इस तरह का यूज होता है। जो फर्स्ट न्यूमेरिक होता है वो इस चीज़ को इंडिकेट करता है कि एक box में कितनी स्ट्रिप्स है, और जो लास्ट वाला होता है वो ये इंडिकेट करता है कि एक स्ट्रिप में कितनी टैबलेट या कैप्सूल है या सॉफ्ट जेल कैप्सूल है या जो भी यूनिट है वो कितनी है। अगर बीच में होगा तो बीच वाला ये इंडिकेट करेगा कि उसमें मोनोकार्टन है। अब प्रमोशनल इनपुट की बात करते हैं। डिफरेंट डिफरेंट तरह के Promotional Materials की भी आपको जानकारी होनी चाहिए कि क्या क्या Promotional material pharmaceutical sales में और मार्केटिंग में यूज होते हैं। विजुअल एड मेन इंपॉर्टेंट सोर्स होता है प्रिस्क्रिप्शन जनरेट कराने का, वो प्रिंटेड भी हो सकता है, इलेक्ट्रॉनिक्स भी हो सकता है, sample, sample catch covers, product glossary, product cards वगैरह जो कैटलॉग्स वगैरह होते हैं, प्रोडक्ट के reminder card, literature, leave behind cards, writing pads, diaries, calendars, banner, danglers, posters, उसके अलावा पेन वगैरह, लोगो लगे हुए लोगो प्रिंट वाले पेन, जीन्स, कार्ड होल्डर्स या दूसरी छोटी मोटी जो एसेसरीज होती हैं, उसके अलावा बैग्स हो सकते हैं, टी शर्ट्स हो सकते हैं, दूसरे बहुत सारे Promotional मटेरियल हो सकते हैं। ऑर्डर बुक की रिक्वायरमेंट होती है और एम आर्स वगैरह से डेली रिपोर्टिंग के लिए D C R, daily call report format की ज़रूरत होती है, वो भी आजकल वैसे इलेक्ट्रॉनिक्स ही होता है, लेकिन फिर भी कुछ कंपनियाँ आज भी प्रिंटेड मटेरियल का इस्तेमाल करती हैं। विजुअलाइज जनरली एक इलस्ट्रेटिव मैटर होता है जो फिल्म हो सकती है, स्लाइड हो सकती है, कोई मॉडल, कोई डिजाइनिंग हो सकता है, जो रिटर्न या स्पोकन इंफॉर्मेशन कन्वे करता है ताकि सामने वाला पर्सन जो आप कहना चाहते हो उसको ईजिली समझ सके। अगर हम फार्मास्यूटिकल विजुअल एड की बात करते हैं तो वो ये डॉक्यूमेंट होता है जिससे आप अपने फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट को या ब्रांड को हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स है उनको अच्छी तरह उनका जो कंपोजिशन है, जो मॉलिक्यूल्स है उसको अच्छी तरह उनको समझा सके। रिटन फॉर्म में भी हो सकता है, प्रिंटेड फॉर्म में भी हो सकता है, या फिल्म स्लाइड या इलेक्ट्रॉनिक्स वे में अपना स्लाइड्स के तौर पे लैपटॉप में या टैब वगैरह में भी हो सकता है। बेसिक पर्पज विजुअल एड का यही होता है कि आप अपने प्रोडक्ट को, अपने ब्रांड को सामने वाले हेल्थ केयर प्रोफेशनल्स तक कन्वे कर सकते। प्रोडक्ट कैटलॉग में, प्रोडक्ट लिस्ट में जनरली जितने भी हमारे डिवीजन में या हमारी कंपनी में जितने प्रोडक्ट होते हैं उन सबको हम डिस्क्राइब कर देते हैं। उनको इमेजेस भी डाल सकते हैं या केवल हम प्रोडक्ट की डिस्क्रिप्शन भी दे देते हैं कि प्रोडक्ट का ब्रांड नेम हो गया, कंपोजिशन हो गया, उसकी पैकेजिंग क्या है। तो वो जनरली डिपेंड करता है हम उसको किस तरह के लुक देना चाहते हैं, उसी हिसाब से आप उसको डिजाइन करा सकते हो या आपको नॉलेज होनी चाहिए होता है प्रोडक्ट ग्लोसरी क्या होती है, कितने नंबर ऑफ पेजेज होंगे, वो ज़्यादातर इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि आपके डिवीज़न में, आपकी कंपनी में कितने प्रोडक्ट है, उसी के हिसाब से लेंथ बढ़ती जाती है। अगर हम ऑर्डर बुक की और डीसीआर की बात करते हैं तो ऑर्डर बुक जनरली यही हमारा पर्पज़ सॉर्ट आउट करती है कि जब भी कोई सेल्स प्रोफेशनल्स स्टॉकिस्ट पे या रिटेलर पे जाता है तो वो जो ऑर्डर उसको रिसीव हो वहाँ पे वो नोट डाउन कर सके। डीसीआर डेली कॉल रिपोर्ट का पर्पज़ ये होता है कि हम कैसे ट्रैक कर सके जो हमारा सेल्स प्रोफेशनल्स है उसको कैसे ट्रैक कर सके कि उसने आज कहाँ कहाँ विजिट की। तो जो वो रिपोर्ट देता है कंपनी को वापस भेजता है, तो जो वो फॉर्मेट होता है उसको हम डेली कोर रिपोर्ट कहते हैं। अगर हम मेडिसिन को उसके dosage form के हिसाब से कुछ टाइप्स की बात करते हैं तो उसमें टैबलेट जनरली एक सॉलिड dosage form होता है जिसको कंप्रेस करके बनाया गया होता है। जनरली पहले ग्रैनुल्स बनाते हैं, उसके बाद उसको कंप्रेस किया जाता है मैनुअली या मशीन के द्वारा। तो जो सॉलिड dosage form हमारे पास आती है उसको हम टैबलेट कहते हैं। वो डिफरेंट डिफरेंट फॉर्म में हो सकती है, सर्कुलर भी हो सकती है साइज में, ओवल भी हो सकती है, फ्लैट भी हो सकती है। वो डिपेंड करता है कि हमारे पास डाई कौन सी है। कैप्सूल जनरली जेलेटिन से या किसी दूसरे मटेरियल से बने हुए स्मॉल टाइप कंटेनर्स होते हैं जो मेडिकामेंट्स को फिल करने के काम आते हैं। अगर टेक्निकल लैंग्वेज की बात करें तो कैप्सूल सॉलिड dosage form के अंदर आते हैं जो वेट वाटर सॉल्युबल होते हैं और जिनमें हम ड्रग सब्सटेंसेज को इनक्लोज कर सकते हैं, एक एनवलप का काम करते हैं। कैप्सूल जनरली दो तरह के होते हैं, एक हार्ड जेलेटिन कैप्सूल होते हैं और एक सॉफ्ट जेलेटिन कैप्सूल्स होते हैं। जो हार्ड जेलेटिन कैप्सूल्स होते हैं वो एम्प्टी सेल के तौर पे हमारे पास आते हैं, तो फिर उनको क्या किया जाता है कि उनमें मेडिकामेंट्स को भरा जाता है और फिर उनको दोबारा सील कर दिया जाता है। लेकिन जो सॉफ्ट जेलेटिन होती है उनकी थोड़ी सी टेक्नोलॉजी दूसरी होती है, वो लिक्विड जेलेटिन का उसमें उपयोग किया जाता है। तो वो जो सेल है मशीन में साथ के साथ ही बनता है और साथ के साथ ही उसमें मेडिकामेंट को फिल किया जाता है और वो साथ के साथ ही सील हो जाता है, उसमें एम्प्टी कैप्सूल नहीं आता, उसमें लिक्विड जेलेटिन का उपयोग किया जाता है। सिरप्स एक तरह के लिक्विड dosage form होते हैं, जब किसी सॉल्वेंट में सारे इंग्रेडिएंट जो फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट है या जो एक्सिपिएंट्स है वो सारे सोल्यूबल होते हैं, तो एक कंसनट्रेटेड या नियरली कंसनट्रेटेड सोल्यूशन बनाया जाता है जिसको हम सिरप कहते हैं। सस्पेंशन भी जनरली लिक्विड dosage form का ही पार्ट होता है, लेकिन क्या होता है कि कुछ मटेरियल्स, कुछ एक्टिव इंग्रेडिएंट्स सोल्यूबल नहीं होते सॉल्वेंट में, तो वो उनको एक सस्पेंडेड फॉर्म में रखा जाता है, एक सोल्यूशन तैयार किया जाता है जिससे मैं कि जो एक्टिव इंग्रेडिएंट है वो सस्पेंडेड फॉर्म में ही फ्रीली सोल्यूशन में बना रहे, तो उनको हम सस्पेंशंस कहते हैं। इंजेक्शन एक तरह का मेडिकामेंट्स होता है, लिक्विड फॉर्म में भी हो सकता है, ड्राई पाउडर फॉर्म में भी हो सकता है, लेकिन अगर वो ड्राई पाउडर फॉर्म में भी है तो पहले उसमें सॉल्वेंट डाल के उसको लिक्विड फॉर्म में कन्वर्ट किया जाता है, जिसकी जिससे हम उसको डायरेक्टली किसी पेशेंट की बॉडी में इंजेक्ट कर सके नीडल के द्वारा। क्रीम और ointments basically semi solid preparations होते हैं जो जनरली एक्सटर्नल यूज के लिए उपयोग किए जाते हैं। एक क्रीम वो प्रिपरेशन होती है मेडिकामेंट की टॉपिकल यूज के लिए जिसमें वाटर को एज ए बेस यूज किया जाता है। जो ये प्रिपरेशन होती है जनरली वो ऑयल इन वाटर प्रिपरेशंस होती हैं। अगर हम ऑइंटमेंट की बात करें तो वो जो उनमें एक ऑयल बेस लिया जाता है मेडिकामेंट को बनाने के लिए, और जो ये प्रिपरेशन होती है वाटर इन ऑयल प्रिपरेशंस होती है। जेल भी एक तरह की सेमी सॉलिड प्रिपरेशन ही होती है। अगर हम स्प्रे और इनहेलर्स की बात करें तो स्प्रे जो होते हैं जनरली टॉपिकल यूज के लिए यूज किए जाते हैं। उसमें जो मेडिकामेंट्स होते हैं वो ड्रॉप्स की फॉर्म में डिस्पर्स होते हैं गैस में, और जैसे ही हम उसको प्रेशराइज करते हैं तो प्रेशर से वो बाहर आ जाते हैं। और जो इनहेलर्स होते हैं वो बेसिकली लंग्स को टारगेट करने के लिए किसी मेडिकेशन को सीधा डायरेक्टली लंग्स में में ताकि हमारी ब्रेथ के थ्रू वो सीधा डायरेक्टली हमारे लंग्स में जा सके, उसके लिए इनहेल करने के लिए यूज किए जाते हैं। उसके बाद आते हैं eye ear drops. Eye ear drops generally sterile preparations होती हैं जो किसी भी आईज के लिए या फिर ईयर्स से रिलेटेड जो अपना डिजीज होती है, कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, उनको ट्रीट के लिए ट्रीटमेंट के लिए यूज किया जाता है। बेसिकली ये लिक्विड फॉर्म में ही होता है। अब कुछ जनरली कुछ मेडिसिन के टाइप की बात कर लेते हैं, उनके इंडिकेशन या स्पेशलिटी के बेसिस। अगर हम जनरल मेडिसिन की बात करते हैं तो जनरल मेडिसिन वो मेडिसिन होती है जो डायग्नोसिस, जो नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट जो हमारे इंटरनल ऑर्गन के डिजीज होते हैं उनकी जो डायग्नोसिस या नॉन सर्जिकल ट्रीटमेंट के लिए यूज की जाती है। जो जनरल डिजीज होते हैं या कॉम्प्लिकेशंस होते हैं उनके लिए पर्टिकुलरली इन मेडिसिन का यूज किया जाता है। और एक जनरल प्रैक्टिशनर वो मेडिकल डॉक्टर्स होता है जो एक्यूट या क्रॉनिक इलनेस को ट्रीट करता है या जो एक प्रिवेंटिव केयर्स कम्युनिटी को, पेशेंट को प्रोवाइड करता है, उनको एजुकेट करता है हेल्थ के बारे में। पेडियाट्रिक मेडिसिन की वो ब्रांच है जो कि इन्फेंट्स के, चिल्ड्रन के या न्यूबॉर्न बेबीज़ की मेडिकल केयर में इन्वॉल्व होती है। पीडियाट्रिशियन वो मेडिकल स्पेशलाइजेशन होती है, मेडिकल प्रैक्टिशनर की स्पेशलाइजेशन होती है जो बच्चों के या उनके डिजीज़ से रिलेटेड प्रॉब्लम्स में डील करते हैं। जो मेडिसिन डायग्नोसिस या ट्रीटमेंट में, बच्चों की ट्रीटमेंट में या डायग्नोसिस में यूज होती हैं, उनको हम पेडियाट्रिक मेडिसिन कहते हैं। गायनेकोलॉजिकली बेसिकली मेडिसिन की वो ब्रांच होती है जो फीमेल से रिलेटेड, उनके यूरिनरी ट्रैक से, रिप्रोडक्टिव ऑर्गन से रिलेटेड जो उनके होती हैं, उनके कॉम्प्लिकेशंस होते हैं, उनमें डील करते हैं, उनको हम मेडिकल स्पेशलाइज्ड डॉक्टर उनको डील करता है, उनको हम गायनेकोलॉजिस्ट कहते हैं। एंटी डायबिटिक मेडिसिन वो होती है जो कि ब्लड शुगर लेवल को कंट्रोल करती है या स्टेबलाइज करती है डायबिटिक पर्सन के, उनको हम एंटी डायबिटिक मेडिसिन कहते हैं। एंटी हाइपरटेंसिव्स वो ड्रग्स होते हैं जो हमारे हाइपरटेंशन को, हाई बीपी लेवल को स्टेबलाइज रखते हैं या उनको कंट्रोल। एंटीपायरेटिक्स वो मेडिसिन होती है जो फीवर को, जो बुखार को कम करने में मदद करती है। एंटी इन्फ्लेमेटरीज वो ड्रग्स होती है जो इन्फ्लेमेशन को या स्वेलिंग को रिड्यूस करने में मददगार साबित होती है। जनरली दो तरह के एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स यूज किए जाते हैं, एक तो non steroidal anti inflammatory drugs होते हैं और जो से दूसरे स्टेरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स होते हैं। बेसिकली आजकल ज़्यादातर non steroidal anti inflammatory drugs ही यूज किए जाते हैं क्योंकि उनके जो साइड इफेक्ट है वो स्टेरॉयडल एंटी इन्फ्लेमेटरी ड्रग्स से कंपेरेटिवली कम। एनाल्जेसिक्स बेसिकली वो मेडिसिन होती है जो दर्द को कम करने के काम आते हैं, जो पेन में रिलीव करती हैं, इनको हम पेन के लिए पेन किलर्स या पेन रिलीवर्स भी कहते हैं। एंटासिड्स जनरली वो प्रिपरेशंस होती है जो स्टमक के एसिड को न्यूट्रलाइज करती है और हमें एसिडिटी में, हार्ट बर्न में और इंजेशन में हमें रिलीफ प्रोवाइड करती है।
साइकेट्री मेडिकल स्पेशलाइजेशन की वो ब्रांच है जो डायग्नोसिस में, प्रिवेंशन में, ट्रीटमेंट जो मेंटल डिसऑर्डर्स हैं उनके ट्रीटमेंट में, प्रिवेंशन में, डायग्नोसिस में डील करती है। और जो इनके लिए मेडिसिन और ड्रग्स यूज किए जाते हैं उनको हम साइकेट्रिक ड्रग्स कहते हैं। अगर हम क्रिटिकल केयर की बात करें, इंसेंटिव केयर मेडिसिन की बात करें, तो ये वो मेडिसिन होती हैं जो क्रिटिकल इल पेशेंट होता है, जो लाइफ थ्रेटनिंग कंडीशन से लड़ रहा होता है किसी डिजीज में या एक्सीडेंटल कंडीशन में, उनकी जो रिकवरी के लिए या उसके उस रिस्क को कम करने के लिए जो मेडिसिन यूज किया जाता है उनको हम क्रिटिकल केयर मेडिसिन या इंसेंटिव केयर मेडिसिन कहते हैं। डर्मेटोलॉजिकल मेडिसिन वो मेडिसिन होती है जो स्किन या उससे रिलेटेड डिजीज के लिए उपयोग की जाती है। एक pharmaceutical company different different तरह की डिवीजन लॉन्च कर सकती है, पर्टिकुलरली एक प्रोडक्ट लाइन पे या कंसंट्रेट कर सकती है एक पर्टिकुलर कंडीशन पे, पे उसके डिजीज पे, कॉम्प्लिकेशन पे। अगर कोई pharmaceutical company एक डिजीज एक डिवीजन बनाती है किसी पर्टिकुलर एक डिजीज से रिलेटेड, एक कंडीशन से रिलेटेड, एक ट्रीटमेंट से रिलेटेड, तो उनको हम स्पेशलिटी डिवीजन्स कहते हैं। एग्जाम्पल के तौर पर अगर डायबिटिक ड्रग्स के लिए बिल्कुल एक पर्टिकुलर डायबिटिक पेशेंट को ध्यान में रखते हुए वो डिफरेंट डिफरेंट तरह की मेडिसिन को लॉन्च करती है तो उसको हम डायबिटिक डिवीज़न कह देते हैं। उसके ऐसी ही कार्डियक डिवीज़न होगी, सर्जरी में, ऑन्कोलॉजी में, ऑप्थेल्मोलॉजी में, ऑर्थोपेडिक्स में, यूरोलॉजी में, डिफरेंट डिफरेंट तरह की डिजीज़ कंडीशन को ध्यान में रख के पर्टिकुलर कंडीशन से रिलेटेड अगर पूरी प्रोडक्ट रेंज कोई कंपनी लॉन्च करती है तो वो स्पेशलिटी डिवीजन्स में आ जाती है। जो अभी हमने डिस्कस किया उसके अलावा और भी डिफरेंट डिफरेंट तरह की मेडिसिन हो सकती है उनके इंडिकेशन या स्पेशलिटी के बेसिस पे, जैसे कि कुछ मेडिसिन सेक्सुअल डिसऑर्डर्स के लिए यूज की जाती है, पाइल्स के लिए यूज की जाती है, और भी बहुत सारे इंडिकेशंस हो सकते हैं जिनके लिए मेडिसिन को यूज किया जा सकता है। इसके लिए इसके अलावा आपको थोड़ा मेडिसिन के यूजेज की उनकी कैटेगरी के बारे में भी नॉलेज होना चाहिए कि डाइक्लोफेनिक का क्या यूज होता है, पैरासीटामोल का क्या यूज होता है, रेबिप्राजोल किस लिए यूज किया जाता है, या फिर एंटासिड में कौन कौन से प्रिपरेशंस आती है, कौन कौन से साल्ट आते हैं। तो ये जो होना ज़रूरी है, ये भी काफ़ी मायने रखती है। और कुछ मेडिसिन्स के साथ कुछ जो कंपोजिशन होते हैं उनमें स्पेसिफिक यूज की मेडिसिन यूज की जाती है, जैसे अमोक्सिक्लेवनेट में क्लाइवनेट यूज किया जाता है, लेकिन उसका कोई अपना क्लिनिकल यूज नहीं होता, वो केवल इसलिए यूज़ किया जाता है कि ताकि जो अमोक्सिसिलिन किया जाए। तो ये आपको थोड़ी थोड़ी नॉलेज होना ज़रूरी है आप अगर आप pharmaceutical marketing में हैं या सेल्स में हैं। उम्मीद करते हैं ये इन्फॉर्मेशन आपको अच्छी लगी हो। Thanks for watching.